Welcome to our channel English made easy with Baljeet. Today we will discuss about number. Number जिसे कि हम हिंदी में वचन भी कहते हैं। नंबर दो तरह के होते हैं, singular number, plural number. Singular number यानी कि एक वचन या किसी एक वस्तु को दर्शाता है, और plural number यानी कि बहुवचन, ये दो या दो से अधिक की संख्या को दर्शाता है, चाहे वो कोई सामान हो, इंसान हो, जीव हो या शहर का नाम हो, जो भी हो। singular number में आते हैं एक चीज़ का नाम, जैसे कि गर्ल, डॉग, वुमेन, पेन, और बहुवचन plural number girls, dogs, women इत्यादि। अब singular number से जब हम प्लूरल में चेंज करते हैं तो सभी को एक तरह से नहीं करते हैं, इसके भी कुछ नियम हैं। जैसे कि singular number जो है, singular number में जो वर्ड है, अगर उसके एंड में, अंत में S, S H, C H या फिर एक्स आता है, और सी एच का भी जब हम वहाँ पे प्रोनाउंसिएशन च करते हैं तो जब उसे हम प्लूरल बनाते हैं तो वो ई एस हो जाता है। जैसे बुश, बुश में देखिए सी एस एच है लास्ट में, तो इसका जब हम बहुवचन बनाएंगे तो बुशेस हो जाएगा। इसी तरह डिश है, इसमें भी एस एच है लास्ट में तो डिशेस हो जाएगा। S S S, class classes, church, यहाँ देखिए सी एच को हम चर्च, चर्चेस हो जाएगा। Bench, benches, box, boxes, fox, foxes. यहाँ चर्च में सी एच को हम लोग च पढ़ रहे हैं तो इसलिए ई एस लगा है। जब हम केमिस्ट्री बोलते हैं तो उसमें सी एच को हम लोग क पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर हम सी एच को चा पढ़ रहे हैं इसलिए इसमें ई एस लगा है। इस बात का ध्यान रखना है। सी एच का क्या प्रोनाउंसिएशन हो रहा है उसी बात को देखकर ही उसके पीछे हम ई एस लगाना है हमें। इसके बाद दूसरे नियम को हम देखते हैं। ये है सी एच, जिस, जिसमें सी एच का प्रोनाउंसिएशन का आ रहा है, monarch, तो यहाँ पर मोनार्क्स हो जाएगा। स्टमक, स्टमक्स। इसके बाद वैसे वर्ड जिसमें लास्ट में एफ और एफ ई होता है, वो जब उनका हम बहुवचन बनाते हैं, प्लूरल में चेंज करते हैं, तो वी ई एस लग जाता है। Thief, thieves, calf, calves, leaf, leaves, loaf, loaves, wife, wives, knife, knives, life, lives. इसके बाद कॉन्सोनेंट प्लस वाई, यानी कि जो वर्ड है हमारा singular एक वचन में जो वर्ड है उसका लास्ट वर्ड अगर वाई है और उसके पहले कॉन्सोनेंट है, आपने पहले भी पढ़ा होगा कि ए से जेड तक पाँच वॉवेल होते हैं ए ई आई ओ यू और बाकी के जो A B C D बच बी बी सी डी वगैरह जो बचते हैं, वो कॉन्सोनेंट कहलाते हैं। ट्वेंटी सिक्स लेटर होते हैं ए टू जेड में, उसमें फाइव वॉवेल्स हैं और ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट्स हैं। तो लास्ट में जिस वर्ड के लास्ट में वाई है और उसके पीछे कॉन्सोनेंट है, यानी कि बी, देखिए बी, बेबी में बी है वाई के पहले, तो उसमें क्या लगता है बहुवचन बनाने में? आई ई एस लगता है। Baby babies, country countries, duty duties, fly flies, city cities, cry cries, army armies. इसके बाद वॉवेल प्लस वाई, वैसे जो मैंने आपको समझाया कि ए टू जेड में फाइव वॉवेल्स होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये आपने बहुत छोटी कक्षाओं में पढ़ा होगा, नर्सरी यू के जी वन वगैरह में। तो वाई के पहले जब वॉवेल आता है, देखिए यहाँ पर डे में वाई के पहले क्या है, ए, यानी कि वॉवेल, तो इसको जब हम प्लूरल में चेंज करेंगे तो एस, सिर्फ एस आएगा। Day days, boy boys, toy toys, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है singular noun consonant before last O, तो इसमें देखिए ये singular में पोटैटो है, इसके इस जितने भी शब्द हैं सबके लास्ट में ओ ओ है, ठीक है। तो इसके पहले ओ के पहले consonant T G R T T L, ये सब कॉन्सोनेंट है, ए ई आई ओ यू कोई नहीं है। तो इस जो ये singular में इस तरह के शब्द होते हैं तो वो जब प्लूरल में चेंज होते हैं, बहुवचन बनते हैं, तो उसमें ई एस लगता है, ठीक है। Potato potatoes, mango mangoes, hero heroes, mosquito mosquitoes, tomato tomatoes, buffalo buffaloes. अब इसके बाद ये तो कॉन्सोनेंट है ओ के पहले, इसके बाद नेक्स्ट जो है वो ओ के पहले vowel A E I O U आने से क्या होता है, सिर्फ एस लगता है। बैम्बू बैम्बूज, कुकू कुकूज, देखिए यहाँ दोनों ओ ओ आए हैं। इसके बाद कंपाउंड नाउन वाले जो शब्द हैं, कंपाउंड यानी कि दो शब्दों से मिले हुए जो शब्द हैं, उनको बहुवचन कैसे बनाया जाए। तो उनको बहुवचन बनाने में के लिए जो मेन वर्ब होता है, मेन नाउन जो होता है, मेन वर्ब नहीं मेन नाउन, उसमें एस लगाते हैं। father in law, तो इसमें मेन नाउन कौन है, मेन संज्ञा कौन है, फादर, तो fathers in law, son in law, sons in law, washerman, washerman, यहाँ देखिए मैन में एम ए एन है और उसमें एम ई एन हो गया है।
इसके बाद है maid servant, या सर्वेंट मेन नाउन है तो उसी में चेंज हुआ है मेड सर्वेंट्स। कुछ शब्द अलग होते हैं, इनमें कोई नियम नहीं होता, इनका अलग ही तरीका होता है। Man men, child children, foot feet, ox oxen, mouse mice, woman women, tooth teeth, goose geese, इनको आपको याद रखना है। इसके बाद कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनका singular और प्लूरल एक समान होता है, यानी एक वचन और बहुवचन दोनों में समान रूप से लिखा जाता है। Deer deer, sheep sheep, dozen dozen, cannon cannon. अब कुछ इस तरह के शब्द होते हैं जो देखने में एक वचन के लगते हैं लेकिन असली में वो बहुवचन के होते हैं। Cattle, people, police, public, gentry, scissors, spectacles. अब इसके बाद है कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो देखने में तो बहुवचन लगते हैं लेकिन असली में वो एक वचन होते हैं। News, mathematics, physics, politics, economics. क्योंकि सब में एस लगा है तो इन्हें बहुवचन मत समझ लीजिएगा। जब सेंटेंस बनाने हैं तो वर्ब इनको एक वचन मानकर ही लगाने हैं। If you like this video, please share it with your friends and subscribe our channel for more videos.